तो ईशा भी बनना चाहती है बिग बॉस की लाडली। खाली viviandesena ही क्यों लाडले बने, उनको भी लाडली बनना है। दरअसल bigg boss के घर में हम देख रहे हैं कि प्रीमियर जब हुआ था तो उसी वक्त यहाँ पर कह दिया था vivian desena ने कि मैं bigg boss का बेटा हूँ। कई सारे लोग जब bigg boss शुरू होता था, कलर्स फेस कोई आता था तो लोग जो है टॉन्ट मारते थे, अरे ये तो कलर्स का फेस है, कलर्स का बेटा है। लोगों को बोलते थे कलर्स की बहू है, कलर्स की बेटी है, इसको ही शो को जिताएंगे। लेकिन सामने से ही विवियन ने कह दिया कि भैया मैं तो कलर्स का बेटा हूँ। अब bigg boss के घर में आए तो वो कलर्स के bigg boss के लाडले भी बन चुके हैं, कलर्स के उन्होंने बैक टू बैक शोज कर रखे हैं। लेकिन ईशा जो है ना थोड़ी सी उदास लग रही है कि मैंने भी तो कलर्स के शोज कर रखे हैं तो मैं क्यों नहीं लाडली हूँ, उनको भी लाडली bigg boss की बनना है, क्योंकि जो भी लाडला लाडली बनेगा उसको कहीं ना कहीं ऑफकोर्स थोड़े से एडवांटेज मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर विवियन को जो भी एडवांटेज मिले। अब गदराज से बात करती हुई नजर आती है Eisha Singh। तो पहली चीज तो मैं ये बोलना चाहती हूँ, जो गदराज को ये लोग लेकर के आए, गधे को, डोंकी को, टोटली रॉन्ग है। कहीं ना कहीं एक एनिमल क्रुएलिटी भी है, क्योंकि एक बेचारा बच्चा 24-24 घंटे एक जगह पर खड़ा हुआ है, घूमने वाला जानवर इधर से उधर, वो छोटी सी जगह पर खड़ा है, वहीं पॉटी कर रहा है, वहीं सब कुछ। तो ये चीज़ बिल्कुल भी सही मुझे नहीं लगी है कि ये क्या ही करना चाहते हैं, इससे क्या एंटरटेनमेंट हो रहा है बता दो। फिलहाल यहाँ पर गदराज के साथ लोग बारी-बारी बात करते हैं, उस वक्त जो है ना ईशा भी बात कर लेती है। ईशा कहती है कि मैं क्यों लाडली नहीं हूँ bigg boss की, विवाह विवियन ही क्यों लाडला है, क्योंकि उसने बहुत सारे शोज़ किए हैं, मैंने भी शोज़ किए हैं लेकिन थोड़े शोज़ किए हैं। तो यहाँ पर उनका क्वेश्चन है कि मैं क्यों नहीं लाडली हूँ, मैंने भी तो कलर्स के शोज़ किए हैं। फिलहाल क्या कहना है आपका, comment करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए। Thank you.